नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी बरे वाली कड़ी। तो बरे वाली कड़ी बनाने के लिए मैंने एक बाउल उड़द दाल को रात भर के लिए भिगो दी थी और बहुत ही अच्छी से फूल के तैयार हुआ। अब इसको मैं छान करके मिक्सी में चला लूँगी। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने मिक्सी में चला ली। अब एक चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल दूँगी और एक चम्मच से कम मैं काली मिर्च पाउडर डालूँगी और एक चम्मच मैं इसमें जीरा पाउडर डाल दूँगी और स्वाद अनुसार मैं इसमें नमक डाल दूँगी। और अब इसे मैं मिलाते हुए अच्छी तरह से एक डायरेक्शन में फेंट के तैयार करूँगी। तो आप देख रहे हैं एक डायरेक्शन में मुझे फेंटते हुए कुछ टाइम हो चुका है, एकदम बिल्कुल ये फ्लफ़ी हो गया है। तो अब इसे मैं पानी में डाल करके देख लेती हूँ कि अच्छी तरह से फिट चुका है या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये ऊपर आ जा रहा है, ये बहुत ही अच्छी से फेंट करके तैयार हो चुका है। एक बार मैं आपको और दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल डाल करके इसको अच्छी तरह से गर्म करके तैयार कर ली हूँ, यानी धुआंधार। और अब इसमें मैं बरे डाल देती हूँ। बरे जो है मैं पकौड़ी के शेप में फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो आप अपनी उंगलियों पे रख करके उसको हल्का सा दबाते हुए बीच में होल करके भी शेप दे करके फ्राई कर सकते हैं। तो जितनी आ सकती थी इसमें मैंने बरे डाल दिए और ऊपर से अब मैं चम्मच से उठा करके तेल डाल दूँगी, जिससे पलटने में एक दूसरे में चिपकेंगे भी नहीं और ये एकदम बिल्कुल स्पॉन्जी तैयार होंगे अंदर से। तो इसको मैं पलट लेती हूँ। तो इसको मैंने पलट करके तैयार कर ली हूँ। अब इसको मैं अलटते पलटते हुए इसको मैं क्रिस्पी तैयार कर लेती हूँ, यानी क्रिस्पी करारी। तो ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। और बाकी जो बचा हुआ है उसको भी मैं इसी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने फ्राई करके तैयार कर ली हूँ। अब इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं अंदर से कितना स्पॉन्ज तैयार हुआ है, देख सकते हैं। और अब मैं एक बड़ी बाउल ले रखी हूँ, उसमें पाँच सात चम्मच बेसन डाल दी हूँ और एक छोटा चम्मच भर के मैं हल्दी पाउडर डाल दूँगी।
और स्वाद अनुसार मैं इसमें नमक डाल दूँगी। नमक जब मैं ग्रेवी तैयार करूँगी तो नहीं डालूँगी। और अब मैं पानी डालते हुए इसको अच्छी तरह से फेंट लूँगी, यानी मिला लूँगी। तो मैंने मिला करके तैयार कर ली हूँ। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं हैं। और अब मैं इसमें दही डाल करके भी फेंट लूँगी। इसको अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। तो इसको भी मैं अच्छी तरह से मिला ली हूँ, बहुत ही अच्छे से मिला करके तैयार हो चुका है। और कढ़ाई में एक्स्ट्रा तेल मैंने निकाल ली थी, इसमें बस मैं दो चम्मच तेल छोड़ी थी। और इसमें मैंने पाँच सात दाना मेथी दाना डाल दी हूँ। और दो तीन पिंच बराबर मैं इसमें हींग डाल दूँगी। और पाँच छः मैं इसमें लाल मिर्च डाल दी हूँ और कुछ कढ़ी लिप डाल दी हूँ। और इसको मैं अलट पलट लेती हूँ, नहीं तो जो मिर्चा है वो जल जाएगा, तो जला हुआ हमें नहीं चाहिए। तो इसको मैंने अलट पलट के तैयार कर ली हूँ और जो मैंने घोल तैयार की थी अब इसको मैं डाल दी हूँ। और जो बाउल में लगा है उसमें भी मैं पानी डाल करके निकाल लूँगी। और इसको मैं फटाफट मिला लेती हूँ, नहीं नीचे से जो है गुठलियाँ सा बन जाएगा। तो ऐसा हमें नहीं चाहिए, तो इसको मैं फटाफट मिला ली हूँ और इसमें और पानी डाल दूँगी। तो आप देख सकते हैं इसमें मैं और पानी बढ़ा ली हूँ, आप अपने हिसाब से कढ़ी की ग्रेवी रख सकते हैं। और अब मैं इसे पका लूँगी। तो इसको पकते हुए कुछ टाइम हुआ है, अब मैं इसमें बड़े डाल दूँगी। जब तक कढ़ी की ग्रेवी पकती नहीं तब तक आप पकौड़ी या बड़े नहीं डालिए, क्योंकि अंदर से कच्चेपन का फ्लेवर आता है, तो ऐसा हमें नहीं चाहिए। और अब मैं इसे पका लेती हूँ। तो इसको मैंने 20-25 मिनट तक पका ली हूँ। ये बहुत ही अच्छा पक के तैयार हो चुका है। अब इसे मैं गैस को बंद कर दूँगी क्योंकि ठंडा होने पर थोड़ा मोटा हो जाता है। और तड़का पेन मैं रख दी हूँ गैस पे, इसको मैं दो चम्मच तेल डाल देती हूँ। और इसमें मैं दो पिंच बराबर हींग डाल दूँगी और तीन इसमें मैं लाल मिर्च डाल दूँगी और दो तीन कलियाँ लहसुन की डाल दूँगी। तो मैंने इसमें तीन लाल मिर्च डाल दी हूँ और कुछ कढ़ी लिप डाल दूँगी। और एक चम्मच मैं इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दी हूँ और इसको मैं डाल करके मिला लेती हूँ, जिससे जो तड़का है जले ना।
तो तड़का तैयार हो चुका है। कढ़ी जो है मैंने सर्व कर ली हूँ। तो अब कढ़ी में चार चाँद हम लगा लेते हैं तड़का डाल करके। आपको पता ही कढ़ी में जो तड़का पड़ता ऊपर से तो बहुत ही टेस्टी तैयार होती है। तो मैंने इसमें चार चाँद लगा ली हूँ, आप देख सकते हैं। और जितनी देखने में सुंदर है, उतनी खाने में भी टेस्टी है। तो एक बार इस तरीके से आप कढ़ी ज़रूर बनाइए। और अगर आपको ये कढ़ी की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर कोई कमियाँ हैं तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं एक नई, एक पुरानी रेसिपी के साथ। नमस्कार।